हेलो बच्चों स्वागत है आपके और अपने येटूब चैनल के नहीं या क्लासस पर आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप मोल रता, मोल अलता, मोल प्रभाज और नारमलता की परिभासा आपको लिखना बताएंगे और इसके साथ उनके सूत्र भी आपको बता जिसके माद्यम से आप सवाल लगा सकेंगे, तो सबसे पहले हैडिन डालेंगे मोल रता, इसमें लिखेंगे एक लीटर विलेन में उपस्थित, विले की मोलों की संख्या को विलेन की मोल रता कहते हैं, इसे कैप्टल M से प्रादर्शित करते हैं, यानि की मोल रता की विलेन में उपस्थित, विले की मोलों की संख्या को विलेन की मोल रता कहते हैं, इसे कैप्टल M से प्रादर्शित करते हैं, अब सूत्र लिखेंगे, मोल रता बराबर विले के मोल बटे विलेन का आयतन लीटर में, यानि की सूत्र है, मोल रता बराबर विले के मोल बटे विलेन का आयतन लीटर में, दूसरा सूत्र है, मोलता बराबर विले के मोल, बटे, विलेन का आयतन, एमेल या सेमी क्यूग, गुड़े 1000, यानि कि हमने यह आप पर दो सूत्र लिखें, यदि सवाल में लीटर में दिया होगा, तो आपको गुड़े में 1000 नहीं लिखना है, अगर मोलता निकालना है, और लीटर में ना देकर, मिली में दिया है, गराम में दिया है, तो आप गुड़े 1000 लिख सकते हैं, यानि कि यहाँ पर हमने दो सूत्र लिखें हैं, जब आप सवाल लगाएंगे, तो आप एक बात ध्य रखेंगे, कि यदि लीटर में दिया है, तो सूत्र लगाएंगे, मोल रता बराबर विले के मोल बटे, विलेन का आयतन लीटर में, तो आप गुड़े में 1000 नहीं लिखेंगे, यदि मोल रता निकालना है, उसमें ML में दिया है, या सेमी क्यूब में दिया है, तो आप गु क्यूप में दिया उससाब से आप सुत्र लगाएंगे अगलें डालेंगे मो ललता इसमें लिखेंगे एक किलोगराम विलायक में विले की मोलों की संख्या को विलेन की मो ललता कहते हैं इसे इसमालें से व्यक्त करते हैं यानि की मो ललता की परिवासा है एक किलोगराम विला की मो ललता कहते हैं इससे स्वाल M से व्यक्त करते हैं अब इसका सूत्र है मो ललता बराबर विले के मोल बटे विलायक का द्रमान केजी में दूसरा है मो ललता बराबर विले के मोल बटे विलायक का द्रमान गराम में गुड़े 1000 यहां हमने मो ललता के भी दो सूत्र लिखे ह यदि सवाल में द्रवमान केजी में दिया है विलायक का द्रवमान केजी में दिया है तो आप गुड़े एक हजार नहीं लिखेंगे और अगर विलायक का द्रवमान गरा में दिया है तो गुड़े में एक हजार लिखेंगे उसके बाद सवाल को लगाएंगे यहाँ पर दो सुत्र हैं आप जब सवाल लगाएंगे तीस बात को याद रखेंगे कि जब भी आपको मोल रता निकालना है तो आप पहले सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे उसके बाद उसमें देखेंगे यद विलायक का द्रुमान केजी में दिया है तो आप पहले वाला सुत लगाएंगे अगलें डालेंगे नार्मलता इसमें लिखेंगे एक लीटर विलेन में उपस्थित विले की ग्राम तुलियांकों की संक्या को विलेन की नार्मलता कहते हैं इसे capital N से व्यक्त करते हैं यानि कि नारमलता की परिभासा है एक लिटर विलेन में उपस्थित विले की ग्राम तुलियांकों की संख्या को विलेन की नारमलता कहते हैं इसे capital N से व्यक्त करते हैं अब इसका सूत्र होगा नारमलता का तो लिखेंगे नारमलता बराबर विले के ग्राम तुलियांकों की संख्या बटे विलेन का आयतन लीटर में इसका दूसरा सुत्र है नारमलता बराबर विले के ग्राम तुलियांकों की संख्या बटे विलेन का आयतन एमेल में गुड़े 1000 यहाँ पर हमने दो सुत लिखे हैं जब आप सवाल को लगाएंगे तो याद रखेंगे यदि विलेन का आयतन लीटर में दिया है तो आप पहला अला सुत लगाएंगे यदि विलेन का आयतन एमेल में दिया है तो आप यहाँ पर गुरे एक हजा लिखा यानि कि आप दूसरा अगले डालेंगे मोल प्रभाज इसमें लिखेंगे विलेन में किसी घटक का मोल प्रभाज उसके मोलों की संख्या तथा कुल मोलों की संख्या का अनुपात होता है इसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं यानि कि मोल प्रभाज की परिभासा लिखेंगे विलेन में किसी घटक का मोल प्रभाज उसके मोलों की संख्या तथा कुल मोलों की संख्या का अनुपात होता है इसे एक्स से प्रदर्शित करते हैं अब इसके आगे लिखेंगे माना एक विलेन में विले के N1 मॉल है मैंने लिखा यहाँ पर माना कि एक विलेन में विले के N1 मॉल है तथा विलाय के N2 मॉल उपस्तित है तब लिखेंगे X1 बराबर N1 बटे N1 प्लस N2 इसको मानेंगे समीकर नमबर 1 फिल लिखेंगे x2 बराबर n2 बटे n1 प्लस n2 इसको मानेंगे समीकर नमबर 2 अब क्या करेंगे समीकर 1 और समीकर 2 को जोड़ देंगे तो यहाँ पर लिखेंगे समीकर एक वा समीकर 2 को जोड़ने पर तो समीखण का दू बायाप पच्छे, पहले हमने उसको जोडा, X1 प्लस X2 बराबर, जो दायाप पच्छे उसको जोड़ेंगे, तो लिखेंगे, N1 बटे N1 प्लस N2 प्लस N2 बटे N1 प्लस N2, यानि कि हमने यहां पर लिखा था कि समीखण एक और दो को जोड़ने पर, तो बायापच χ है X1-X2, पहले एक्सवन प्लस X2 जोड़ा, फिर हम लिखा बराबर N1 बते N1 प्लस N2 प्लस N2 प्लस N1 प्लस N2 यहने की पहले बायापच्छ जोड़ा, उसके बाद दायापच्छ को आपस में जोड़ दिया, फिर हमने इसके आगी लिखा है, X1 प्लस X2 बराबर अब यहाँ पर देखें दोनों के हर बराबर हैं तो लासा कितना मिल जाएगा N1 प्लस N2 उपर कितना बचेगा N1 प्लस N2 अब इसको काड़ देंगे तो कितना आएगा 1 तो लिखेंगे यहाँ पर X1 प्लस X2 बराबर 1 तो इस वीडियो में हमने आपको समझाया की मोल रता किसे कहते हैं मोल रता किसे कहते हैं नारमलता किसे कहते हैं मोल प्रभाज या मोल अंस किसे कहते हैं इसके बारे में हमने आपको विश्तार पूरग समझाया है और इसके सूत्र भी हमने आपको लिकर बता दिया है, जिसके माध्यम से आप आसानी से सवालों को भी लगा सकते हैं, तो बच्चों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे, तो इसे लाइक, सेर और सस्क्राइब जरूर करें, मिलते हैं, अगले वीडियो में नए टॉ पिक के साथ, तब तक के लिए, जै हिन, जै भारत!